और इसी पर होगी आज आर पार की बहस, लेकिन उससे पहले महामारी पर शर्मनाक लापरवाही का विश्लेषण कर लेना बहुत जरूरी है। सबसे पहली बात कि कुछ लोगों की लापरवाही पूरे देश पर भारी पड़ सकती है। एक महिला 9 तारीख को आती है और आज 20 मार्च हो गई है। इन दिनों वो क्या-क्या नहीं करती, पार्टियां करती है, बहुत सारे लोगों से जुड़ती है, सैलून जाती है, क्लिनिक जाती है, ताज जैसे बड़े शानदार होटल में रुकती है। न जाने उसने अनजाने में या जानबूझकर कितने लोगों को संक्रमित कर दिया होगा। इसका डेटा सामने आएगा तो शायद हम लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सिर्फ दूसरों को ज्ञान नहीं, खुद भी उनका पालन करना जरूरी है। ये सीधा सवाल सरकार से, क्योंकि बहुत सारे लोग उन पार्टी में शामिल हुए जिसमें कनिका कपूर मौजूद थी और लगातार कोरोना वायरस को लेकर ये ज्ञान दिया जा रहा था, जिसे जरूरी ज्ञान कहा जा रहा था कि आप इस तरह की भीड़भाड़ वाली जगहों से बचें, पार्टियां करने से रुकें। सिर्फ दूसरों को ज्ञान नहीं, खुद भी पालन करना होगा। ये आज हम सबको इस चर्चा के बाद समझ लेना होगा, क्योंकि स्थिति बहुत नाजुक पड़ाव पर पहुंच चुकी है। ये मौका आपस में भिड़ने का नहीं, साथ मिलकर कोरोना से लड़ने का है। अभी कपिल सिब्बल का आप स्टेटमेंट देख रहे थे। क्या आज हम महामारी से लड़ें या फिर एनपीआर, सीए, एनआरसी को लेकर अपनी बयानबाजी में उलझे रहें? आज जरूरत किस बात की ज्यादा है, इस बात को देश के हर व्यक्ति को, हर नेता को समझ लेना चाहिए। वहीं क्या कोरोना पर नियम तोड़ना आपराधिक लापरवाही नहीं है, इस पर भी आज इस बहस में चर्चा होगी। मेरे साथ बड़ा पैनल जुड़ रहा है। फिलहाल मैं परिचय करा दूं, इस वक्त शरद प्रधान वरिष्ठ पत्रकार हैं, अतीकुर रहमान मुस्लिम चिंतक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, साथ ही आचार्य प्रमोद कृष्णम राजनीतिक विश्लेषक जुड़ रहे हैं। शुरुआत आज मैं शरद प्रधान जी आपसे करूंगी।
हाँ।
कनिका कपूर की आज जब खबर आई तो मैं हैरान रह गई। जिस देश में कल शाम 8 बजे पूरे देश को सिर्फ एक उम्मीद के साथ प्रधानमंत्री मोदी संबोधित कर रहे थे कि आपने मुझे बहुत कुछ दिया है, आज कुछ और चीजें मैं आपसे मांगने आया हूं, वो सब भी मुझे दे दीजिए। लेकिन कनिका कपूर आज आते ही हमें खबर सामने आई कि उन्होंने इतने लोगों को संक्रमित किया है कि आप डेटा जुटाने के लिए अभी कई दिन लगा देंगे। इसके लिए जिम्मेदार कौन है? क्या कनिका कपूर जितनी जिम्मेदार है उतने ही जिम्मेदार वो बाकी लोग नहीं है जो जानते हुए उस पार्टी में गए कि कनिका कपूर लंदन जैसी जगह पर आ रहे हैं जहां पर पीड़ितों की संख्या बहुत ज्यादा है?
देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं कि प्रधानमंत्री का भाषण कल बड़ा बड़ा अच्छा भाषण था और लोगों को उससे सीख लेनी चाहिए। लेकिन ये जो आप जिम्मेदारी की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो फिक्स कर रही हैं, उसमें अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट कड़ी भूल गई हैं। इसमें सबसे ज्यादा जिम्मेदार मेरी नजर में वो ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने दिल्ली एयर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे या बॉम्बे इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जहां ये लैंड करी थी, उन्होंने लापरवाही करी, उनके उनको तो सस्पेंड कर देना चाहिए, कोई सीरियस एक्शन होना चाहिए।
हम्म।
लखनऊ एयरपोर्ट पे जहां वो लैंड करी, कोई किसी ने नहीं देखा। ये उन लोगों से ज्यादा दोषी, सबसे ज्यादा दोषी, सबसे पहले दोषी वो ऑफिशियल्स हैं जिनको ड्यूटी पे लगाया गया और पूरे दुनिया में वाहवाही की, की जा रही है, अखबारों में छप रही है खबरें कि साहब इंडिया के एयरपोर्ट्स पे जो परफेक्ट फुल प्रूफ सिस्टम है, कोई नहीं बच के जा सकता। तो ये क्या ये ये कनिका कपूर की रिस्पॉन्सिबिलिटी से ज्यादा उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और, और जिन लोगों ने पार्टी थ्रो करी, सुन ली
हम्म। नहीं जी जी, वहां उसमें भी एक फैक्ट चेक किया रहा है कि वहां पर भी उन्होंने किस तरह से मिसलीड किया है। एयरपोर्ट अथॉरिटीज की तरफ से ये बात सामने आ रही है, हालांकि वो कह रही है कि मैंने पूरा प्रोसेस फॉलो किया है।
नहीं नहीं, ये ये देखिए, ये तो कहानियां हैं, ये तो कहानियां हैं, इसका कोई सबूत नहीं।
आप मुझे बताइए कि आप लखनऊ में भी है, ये बात भी जोड़िएगा उसके साथ, लखनऊ में इस वक्त क्या स्थिति है, क्योंकि ये वही जगह है जहां पर कनिका कपूर ने पार्टियां की हैं।
यस, तो इसका कोई सबूत नहीं, मुझे बताइए। ये लखनऊ पार्टियां कनिका कपूर ने नहीं करी है, पार्टी का कपूर करी गई है, होस्ट करी गई है। बीजेपी के एमपी हैं और बहुत बड़े बिल्डर हैं लखनऊ के सबसे बड़े संजय सेठ, वो मेंबर ऑफ राज्यसभा हैं। हाल ही में वो समाजवादी पार्टी से शिफ्ट होके इसमें गए हैं और उन्होंने पार्टी करी। एक बसपा के पुराने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, बड़े मशहूर नेता रहे हैं, पहले कांग्रेस के भी नेता रहे हैं, अकबर अहमद डम्पी, उनके यहां पार्टी हुई। उसके अलावा जो कमर्शियल शोज करे वो ताज होटल में करे गए और एक और जगह पे करे गए। ये जो चार पार्टीज हुई, इनमें अटेंड करने वाले कौन लोग हैं? अटेंड करने वालों में यूपी के हेल्थ मिनिस्टर भी थे, यूपी के कई और पॉलिटिशियंस रूलिंग पार्टी के और ऑपोजिशन पार्टीज के मौजूद थे, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, सीनियर आईएएस ऑफिसर्स जो वहां गए। लेकिन क्या ये दोषी उनको कोई पता है? और मेरा मानना यह है कि कोई भी अगर जिसको जो पॉजिटिव पाया गया है वो आदमी खुद तो नहीं घूमेगा। आफ्टर ऑल सबसे पहले वो जरिया ढूंढेगा अपनी जान बचाने का। तो अगर कनिका कपूर को मालूम होता तो वो खुद ही क्यों जाती?
हम्म।
पहले अपनी जान बचाने, जो लंदन से आया हुआ है उसको इतनी अकल तो होनी चाहिए।
नहीं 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 शरद जी, ऐसा नहीं है। लंदन से आए हैं आप, आपको पता है कि वहां पर सबसे ज्यादा संक्रमण के मरीज सामने आ रहे हैं।
हाँ,
आपने जानबूझकर लापरवाही की, आप इस बात को क्यों एडमिट नहीं कर रहे हैं? ये बात तो सही है, इसको मानने में क्या हर्ज है?
ये नहीं नहीं नहीं, आप ये क्यों नहीं एडमिट कर रही हैं कि गवर्नमेंट, प्रीति आप ये क्यों नहीं एडमिट कर रही हैं?
बिल्कुल वहां गलत है, गलत है। अभी सुधांशु जी जुड़ेंगे, उनसे भी सवाल होगा ये।
देखिए कि government officials, government officials, officials at the airport, what were they doing?
मैं ये नहीं कह रही हूं कि बीजेपी के वो नेता या जिन्होंने पार्टी ऑर्गेनाइज की उनकी जिम्मेदारी नहीं है, मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा।
नहीं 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 नहीं, ये बिल्कुल कैसे पता? ये नहीं, आपने ये कब कहा कि जो ऑफिशियल्स जिनको चेक करना चाहिए था, कनिका कपूर को बॉम्बे, कनिका कपूर को बॉम्बे एयरपोर्ट पे डिटेन कर लेना चाहिए था।
डॉक्टर कौशलकांत मिश्रा, डॉक्टर कौशलकांत मिश्रा, मुझे बताइए कि कनिका कपूर के सम... ठीक है, ठीक है शरद जी, सवाल होंगे, सुधांशु जी अभी आपके साथ जुड़ेंगे, आप ही खुद सवाल कर लीजिएगा, ऐसा नहीं है कि सवाल नहीं पूछे जाएंगे।
नहीं मत कहिए, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, एयरपोर्ट ऑफिशियल्स को नहीं नहीं, अभी तक किसी एयरपोर्ट ऑफिशियल के खिलाफ कार्रवाई हुई।
कौशलकांत मिश्रा जी, जिन जिन लोगों के संपर्क में आई होंगी कनिका कपूर, अब उनके पास क्या ऑप्शन है, उनकी स्थिति क्या होगी, कब आइडेंटिफिकेशन होगा कि उन्हें इस तरह का संक्रमण हुआ है नहीं हुआ है, क्या स्थिति हो सकती है अब?
देखिए, जो भी लोग उनके टच में आए हैं, उनको संक्रमण हो या ना हो, वो अपने आप को अगले चौदह दिनों के लिए कमरों में बंद कर लें, किसी और से ना मिलें, अपने से अपने साथ तो जो हुआ सो हुआ, उसमें अगर किसी को इस ड्यूरेशन में चौदह दिन के ड्यूरेशन में अगर किसी को कफ, स्नीजिंग, सर्दी जुकाम के सिम्टम्स आते हैं, फीवर आता है, हेडेक होता है, मलेज होता है, तो डॉक्टर से बात करे। अगर डॉक्टर से बात करने के बाद चूंकि इनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री है तो जो हेल्पलाइन नंबर सरकार की तरफ से चलाए जा रहे हैं उन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके उनके इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें। अभी तक जो लोग उनके उस प्राइमरी कांटेक्ट के टच में आए, जैसे कनिका कपूर के टच में जो भी लोग आए हैं, उनके लिए एक ही हिदायत है कि वो अपने आप को कमरों में बंद कर लें और किसी से ना मिलें। एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन उनको यही करना चाहिए। politics की बात हम बाद में करेंगे, पहले उन्हें यही करना चाहिए कि वो अपने आप को घरों में बंद कर लें, अपने आप को सेल्फ आइसोलेट कर लें। अगर उनको कोई सिम्टम है तो डॉक्टरी मदद लें।
आचार्य प्रमोद कृष्णम जी, इतनी बड़ी लापरवाही, हमको शर्म आनी चाहिए कि आप पूरे देश को ये बता रहे हैं जबकि हर तरह की एहतियात लीजिए, इस तरह अगर कोई विदेश से आ रहा है संपर्क में ना आए उसके, अगर आपको इस तरह के संक्रमण की आशंका है तो खुद को क्वारंटीन कर लें, तब इतनी बड़ी लापरवाही की जा रही है। कैसे लड़ेंगे फिर हम इतनी बड़ी महामारी से?
देखिए प्रीति, ये सवाल विषय जो है ना शर्म का नहीं है, ये ख़तरे का है। और ये जो हरकतें हैं छोटी-छोटी, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा नुकसान करवा देती हैं। अब सवाल इस बात का है, कनिका कपूर सेलिब्रिटी हैं, बहुत अच्छी जागरूक नागरिक हैं, उन्होंने भी ऐसी गलती की और मैं समझता हूँ उस गलती का खामियाजा उन्हें भोगना भी पड़ेगा और जो कानून के दायरे में सज़ा आएगी वो भी उनको दी जाएगी। लेकिन उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जैसे अभी आप कह रही हैं कनिका कपूर के संपर्क में जितने लोग आए, अभी डॉक्टर साहब ने कहा वो आइसोलेट कर लें अपने आप को, मगर वो कैसे संपर्क में आए, किसी ने उनसे हाथ मिलाया होगा, किसी ने हक किया होगा, कोई उनके साथ चाय कॉफ़ी पी होगी, व्हाटएवर, बहुत सी चीज़ें हैं। तो एक तो ये एडवाइजरी जो जो उस पार्टी में थे उनको सबको ही इस एडवाइस को फॉलो करना चाहिए कि वो सब आइसोलेट हो जाएं, जैसा भी डॉक्टर साहब ने कहा। दूसरा एक इम्पॉर्टेंट बात मैं और करना चाह रहा हूँ, अभी सुधांशु जी आएंगे या भाजपा या सरकार की तरफ से जो भी लोग आएंगे, कि उत्तर प्रदेश, हाँ, उत्तर प्रदेश में और पूरे देश में ये शोर मच रहा है पिछले दस दिनों से।
जुड़ गए हैं वो हमारे साथ।
तो ये ताज होटल में जो पार्टी हुई या या किसी के घर पे जो गेट टुगेदर हुआ, तो इसमें सारे ब्यूरोक्रेट्स आए, उत्तर प्रदेश सरकार के सारे ऑफिसर्स आए और जिसमें कई सत्ताधारी पार्टी के लोग भी आए। तो इन्हें तो पता था, कनिका कपूर का अकेला दोष देना उसको भी ठीक नहीं है। एक तो वो बीमारी से संक्रमित हो गई है, वो इफेक्टेड है वो परेशान होगी, ऊपर से टेलीविज़न देख देख के सब उसको लग रहा होगा कि तूने बहुत बड़ी पाप कर दिया है। तो कनिका भी इसी देश की नागरिक है, हमें उसकी भी चिंता है, उसके घर वालों की भी चिंता है। गलती तो हो गई उससे, उसे सजा भी मिलेगी, मगर अब हमें आगे कैसे ठीक किया जाए प्रीति, हम ये चाहते हैं सुधांशु जी से एक तो मैं, हाँ, मैं एक और
सुधांशु जी, कनिका कपूर जितनी बड़ी दोषी हैं, जितनी बड़ी लापरवाही उन्होंने की है, उतनी ही लापरवाही उन तमाम लोगों की, उन बीजेपी के नेताओं की, उन ब्यूरोक्रेट्स की है जो उस पार्टी में शामिल हुए, और वो भी तब जब इतना ज्यादा कैंपेन किया जा रहा है।
हाँ, एडमिनिस्ट्रेशन की है, हाँ।
होली से चल रहा है कि भाई प्रधानमंत्री ने होली मिलन तक स्थगित कर दिया, ये कैसे हो गया?
देखिए, वैसे तो यह समय दोषारोपण का नहीं है, परंतु मैं यह बात कहूंगा कि जब प्रधानमंत्री जी ने यह एक परामर्श दिया था, यह एक आग्रह किया था कि होली मिलन के कार्यक्रमों में हम लोग सावधानी बरतें, यथासंभव से न करें, हम लोग में किसी ने होली नहीं खेली, तो मानी हुई बात है कि होली की पार्टियों से परहेज होना चाहिए था। परंतु मैं ये कहना चाहूंगा कि भाई जो लोग बाहर से आए, अब आप किसी से मिले तो किसी को तो नहीं पता कि कौन व्यक्ति बाहर से आया है, कौन व्यक्ति विदेश से आया है उस पार्टियों में या आने जाने वालों के साथ। तो अब उन लोगों को इस बात के लिए, क्योंकि तब तक वो एक परामर्श था, आज आवश्यकता उससे ज्यादा बड़ी हो गई है, इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने 22 मार्च को जनता कर्फ्यू का एक आह्वान किया है कि अब हम इस बारे में अधिक गंभीर, अधिक सजग, अधिक सतर्क हों।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, जन देखिए मैं आपको यहाँ रोक रही हूँ, माफी के साथ रोक रही हूँ, लेकिन ये बात जरूरी है लोगों के सामने आना।
हम ये बात ये कहना चाहते हैं कि जब ये देखिए,
जनता कर्फ्यू की बात तो कल हो रही है, कल की है प्रधानमंत्री ने। मैं तो आपको होली मिलन के दौरान की बात कर रही हूँ, जब प्रधानमंत्री ने अपने सारे कार्यक्रम रद्द कर दिए, उन्होंने खुद अपील की लोगों से, लगातार ये कैंपेन किया जा रहा था, उस समय में ऐसे आयोजनों की जरूरत थी क्या?
हाँ, अब मैंने तो ये बात कही कि प्रधानमंत्री का यह परामर्श था, आग्रह था, तो ये इस तरह के आयोजन ना होते, नहीं करना चाहिए था, ना होता ज्यादा बेहतर था। परंतु उससे के साथ ज्यादा महत्वपूर्ण है हर नागरिक का एक नागरिक उत्तरदायित्व बोध। जो भी व्यक्ति विदेश से आ रहा है उन सबको यह ध्यान रखना चाहिए कि 14 दिन तक उन्होंने अप, उनको अपने को आइसोलेशन में रखना चाहिए, क्योंकि यह संभावना हो सकती है, क्योंकि आपका अगर टेम्परेचर नहीं भी स्क्रीनिंग में आया तो यह संभावना हो सकती है कि 4 दिन, 5 दिन, 8 दिन या 14 दिन तक वह कभी भी हो सकता है। तो मैं मानता हूं कहीं ना कहीं जो व्यक्ति विदेश से आए उनकी ज्यादा जिम्मेदारी इसमें बनती है, क्योंकि आप किसी पार्टी में या लोगों से मिलजुल रहे हैं तो उसको पता नहीं लगता कि आप कोई व्यक्ति विदेश से आया हुआ है। इसीलिए ये और आगे का स्टेप जो जनता कर्फ्यू वाला है इसको करने की आवश्यकता हुई है। इसलिए मैं कहूंगा दो ही चीजें जो प्रधानमंत्री जी ने कही थी, संयम और संकल्प। संकल्प लड़ने का और उसके लिए संयम। अब हमें भारतीय जीवन पद्धति की तरफ अधिक आग्रह रखना चाहिए।
लेकिन यहाँ तो पार्टियों के जरिए ना संकल्प दिख रहा है ना संयम दिख रहा है। अतीकुर रहमान, जुबानी ज्ञान से निदान मिलेगा?
जी जी प्रीति जी, बड़े दुख की बात है। देखिए कि हमारे जिम्मेदार लोग जो हम लोगों को जिनको रास्ता दिखाना चाहिए पार्लियामेंट में सेशन भी और प्रधानमंत्री ने इसीलिए कैरी ऑन किया था कि हम अपनी जिम्मेदारी से चूकना नहीं चाहते हैं। तो क्या यही जिम्मेदारी है इन लोगों की कि ये पार्टी करते चले जा रहे हैं? खैर, ये जैसा कि सुधांशु जी ने भी कहा कि ये आरोप और प्रत्यारोप का नहीं है, हम लोगों को कुछ सबक लेना चाहिए इन चीज़ों से, आगे आने दिनों में और सावधानी बरतना चाहिए। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज और प्रीति जी मैंने जो नोट की है, मैं क्योंकि एक्सपर्ट नहीं हूं, डॉक्टर साहब आपके पास बैठे हुए हैं, ज्यादा इसके ऊपर रोशनी डालना चाहेंगे।
अतिकुर जी, अभी आपने कहा कि सबक लेना चाहिए, आपने सबक लिया, किसी को अपील की आपने,
जी जी जी, मैं हर चैनल पे अपील कर रहा हूं अपने लोगों से, हमारी मस्जिद के अंदर।
या सिर्फ ये आपके लिए जुबानी ज्ञान ही है?
नहीं, गलतियां हमने की हैं प्रीति जी, मैं गलतियों से कभी भी पीछे नहीं हटता हूं। मैं मानता हूं कि गलतियां की हैं, इंसान गलतियों का पुतला होता है, लेकिन उससे सबक लेके जो आगे बढ़ जाए वो काबिलियत की बात है, वो तारीफ की बात है। और सरकार को इन चीजों की तारीफ करनी चाहिए, सरकार को इस चीज को सामने लाना चाहिए।
नहीं नहीं अतिकुर जी, अतिकुर जी आप कह रहे हैं कि मैं सबक ले रहा हूं, आप जैसे ही तो वो लोग हैं जो शाहीन बाग के प्रदर्शन का सपोर्ट कर रहे हैं, वहां पर घंटाघर के प्रोटेस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं लखनऊ में जो हो रहा है, फिर आप ये कह रहे हैं कि हम सबक ले रहे हैं, ये आपका भी तो जुबानी ज्ञान ही लग रहा है सिर्फ।
अब हमारे रिप्रेजेंटेटिव भी ऐसी हरकतें कर रहे हैं। खैर जी, मैंने अभी तक के तीन डिबेट्स प्रीति जी आपके साथ किए और मैंने कहा कि हम उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और जब टीवी चैनल्स के ऊपर जो हॉट टॉपिक बन जाता है वो प्रधानमंत्री के भाषण का टॉपिक क्यों नहीं बना? एक अल्फाज उन्होंने नहीं कहा इन प्रोटेस्ट के बारे में, एक अल्फाज ऐसा नहीं कहा जिससे कि उनके प्रति कोई सहानुभूति बरतते या उनको वार्निंग देते।
यही।
आखिरकार प्रधानमंत्री की वो प्रजा है, प्रधानमंत्री का अपना एक स्टेचर है सोसाइटी के अंदर, वो हमको वार्न कर सकते थे, हमको डरा सकते थे, धमका सकते थे, समझा सकते थे, प्यार की बोली बोल सकते थे, एक अल्फाज नहीं कहा।
हम्म।
प्रीति जी आप इतने एफर्ट्स ले रही हैं, तमाम चैनल वाले जब इतने फिक्रमंद है शाहीन बाग को लेकर, तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं है?
अजय आलोक, अजय आलोक, अजय आलोक, अभी भी अतीकुर रहमान को ये उम्मीद है कि प्रधानमंत्री कुछ ऐसा बोलते जहां पर शाहीन बाग के लोगों को ऐसा लगता कि अब तो भाई हमारी आवाज सुनी जा रही है। मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आवाज दबाई कहां जा रही है।
देखिए प्रीति जी, कहीं आवाज़ आवाज़ दबाई नहीं जा रही है, ठीक है ना, लेकिन ज़बरदस्ती ढोल पीटने की आदत है, बैठे हुए हैं, खुद को खतरे में डाल रहे हैं, बाकी अपने कारण दूसरे को भी खतरे में डाल रहे हैं। अतीकुर रहमान साहब यहाँ आपके पास बैठे हुए हैं, घर में बैठे हुए हैं, क्यों घर में बैठे हुए हैं? शाहीन बाग में ही बैठ के डिबेट कर लेते या घंटा घर में ही बैठ के जाके उन लोगों के साथ डिबेट कर लेते, लेकिन वो तो नहीं जा रहे हैं, उनको कोरोना का डर है। लेकिन उन मासूमों का क्या जो बैठे हुए हैं?
उनका क्या, दो दो व्यक्ति वहां पे कोरोना के संदिग्ध पाए गए हैं, उनकी जांच गई हुई है। कल को अगर वो पॉजिटिव निकल गए तो शाहीन बाग में जितना कोरोना फैलेगा और उससे पूरी दिल्ली में फैलेगा, उससे पूरे देश में फैलेगा, उसकी जिम्मेदारी लेंगे।
अरे अपने एमपीज की पार्टी रोक लीजिए। अरे अजय आलोक अपनी एमपीज की पार्टी रोक लीजिए जरा।
एक मिनट, बीच में मत बोलिए ना, हम लोगों ने बीच में नहीं बोला था, हम लोगों ने एक मिनट, पार्टी भी कोई, एक मिनट, पार्टी भी, पार्टी भी कोई, पार्टी भी कोई, एक मिनट, एक मिनट, पार्टी भी कोई अच्छी चीज नहीं थी।
ताज ताज की पार्टी रोक के बताइए, बाद में शाहीन बाग पे कोई वक्तव्य देना। शर्म आनी चाहिए आपको, शर्म आनी चाहिए। आपकी बरादरी के लोग हैं वो, आपकी बरादरी के लोग हैं जिन्होंने कम से कम 500 से ज्यादा लोगों को इन्फेक्शन कर दिया।
तो ये बात सबसे पहले एक काम कीजिए ना अतीक, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, अतीक साहब, एक मिनट, अरे एक मिनट, बीच में मत बोलिए।
शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
देखिए प्रीति जी, ऐसे फिर ऐसे मेरी बात नहीं सुनेंगे,
पहले माफी मांगिए आप,
बोलने दीजिए
इनकी बात नहीं, इनकी
पहले माफी
अतीकुर
बात
मांगिए आप
रहमान जी।
नहीं समझ में आएगी।
प्रीति जी, पहले माफी मांगे नहीं, पहले माफी मांगिए आप, पहले माफी मांगिए।
इनको, इनको बोलिए एक मिनट चुप हो जाने के लिए, इनको बोलिए चुप हो जाने के लिए, एक मिनट बोलिए चुप हो जाने इनको, इनको बोलिए एक मिनट चुप होने।
कैसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने पार्टी की, कैसे सेलिब्रेशन किया, बर्थडे पार्टी कैसे की?
अरे चुप रहिए आप, माफी मांगिए, शर्म माफी हम देश से मांगिए आप लोग। यहाँ देश कोरोना वायरस से फैला हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे फालतू को बैठ के बकवास कर रहे हैं।
हाँ, देश से मांगे। आप लोग गुलछर्रे उड़ाएं, आप लोग अय्याशियां करें
इनको एक सेकंड चुप करवाएंगे, फिर इनसे बोल दूंगा।
अतीकुर जी
ठीक है, एक
और
सुन तो लीजिए।
मिनट, एक मिनट, अरे गुलशरे गल के किसके, इनको बोलिएगा चुप रहने जरा।
जनता माफी मांगे।
मैं नहीं था वहां पे, नहीं मेरी पार्टी थी, लेकिन हाँ जरा इतना ही दर्द हो रहा है तो अकबर अहमद डम्पी साहब जो बहुजन समाज पार्टी के नेता हैं, उनके घर में ये पार्टी थी, जरा उनको फोन करके डांटिए कि माफी मांगे कि क्यों उन्होंने पार्टी ऑर्गेनाइज की थी।
अरे आपकी बरादरी को बिलोंग करते हैं वो, आपकी बरादरी है, लायबिलिटी बन गई है देश के ऊपर,
सिर्फ बीजेपी का एक एमपी वहां पहुंच गया, वसुंधरा राजे सिंधिया पहुंच गई, तो सारे के सारे आप लोग वहां चढ़ गए। अकबर अहमद डम्पी का, अकबर अहमद डम्पी की पार्टी थी, उसको ही बोल दीजिए पार्टी करना ही गलत है, पार्टी करना गलत है, नहीं करनी चाहिए थी, और करनी चाहिए थी तो किसी को आना भी नहीं चाहिए था।
लायबिलिटी है आप लोग, लायबिलिटी, पैरासाइट्स हैं इंडिया के लिए पॉलिटिशियंस, तमाम पार्टी के पॉलिटिशियंस पैरासाइट्स हैं, वायरस नहीं है, पैरासाइट्स हैं आप लोग।
करने वाला भी गलत, आने वाला भी गलत, उसी तरह शाहीन बाग होना भी गलत और वहां पे लोग का जुटना भी गलत। जो गलत है वो गलत है, वो सही नहीं हो सकता। यहां कोरोना से लड़ने का समय है, आपसे फालतू की बात बकवास करने का समय नहीं है।
तो गलती मान रहे हैं तो माफी भी मांगिए ना।
आज जब इस टीवी पैनल पर बैठे हैं तो एक सुर में सबको बोलना चाहिए कि जागरूकता, जागरूकता, जागरूकता इकलौता उपाय। एक मिनट, आपसे बहस नहीं कर रहा हूं मैं। जागरूकता इकलौता उपाय है, जो प्रधानमंत्री ने कहा है सोशल डिस्टेंसिंग वो होनी चाहिए। एक दिन का कर्फ्यू लगाया है, जनता को चाहिए उस एक दिन के कर्फ्यू को स्वतः सात दिन तक बढ़ाएं।
मैं आप सभी को यहाँ पर रोक रही हूँ, मैं यहाँ पर रोक रही हूँ। जसपिंदर नरूला गायक हमारे साथ जुड़ गई हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम कुछ कहना चाह रहे हैं। प्रमोद जी, प्रमोद जी की आवाज नहीं आ रही है। जसपिंदर नरूला जी, आपका स्वागत है हमारे शो में। आप भी गायिका हैं, आप भी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जाकर शोज करती हैं, लेकिन आज ऐसे वक्त में हम कनिका कपूर की चर्चा कर रहे हैं। वो महिला जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है सिंगिंग के तौर पर, उनके गाने हमारे देश में लोकप्रिय हैं, न सिर्फ देश में दुनिया में लोकप्रिय है, लेकिन एक नागरिक होने के नाते एक जिम्मेदारी उन्हें निभानी चाहिए थी जो उन्होंने निभाई नहीं, और उसका खमियाजा आज पूरे देश को भुगतना पड़ रहा है। ऐसा क्यों किया कनिका कपूर ने, आपको क्या लगता है? क्योंकि वो जो बातें बोल रही हैं, उनके पिता जो बातें बोल रहे हैं और जो एयरपोर्ट अथॉरिटी से बातें आ रही हैं, उन सब में फैक्ट्स में अलग अलग बातें सामने आ रही हैं।
पहली बात तो ये है कि फैक्ट्स क्या हैं वो पता करने ज़रूरी हैं कि क्या फैक्ट्स हैं। मैं इतना ही जानती हूँ कि ये सोशल मीडिया पे मैंने भी पढ़ा और मुझे भी पता चला। अगर उन्होंने ऐसा किया है तो बहुत गलत है, क्योंकि ये बहुत जिम्मेवारी का काम है। अपने जहाँ तो इतने लोग हेल्प कर रहे हैं इस चीज़ से निकलने की, बाहर निकालने की, लोग वॉलंटियर कर रहे हैं जा जा के। और मोदी जी ने भी ये कहा है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी जान पे खेल के जो है वो इस तरह का काम, अच्छा काम कर रहे हैं कि आ, आ, मतलब लोगों में सोशल सोशली जो जाके वो इस काम को बीड़ा उठा के और उस चीज़ को कर रहे हैं। और वहाँ दूसरी तरफ जो हम आ, एक आइकॉन होते हैं अपनी अपनी सोसाइटी के लिए, हम इस तरह की अगर कोई चीज़ को हम नेग्लेक्ट करते हैं या इस चीज़ से हम आ, आ, मतलब नज़रअंदाज करते हैं उसको, तो ये बुरी बात है, बहुत ही बुरा आ, किया है अगर ऐसा कुछ उन्होंने
जसविंदर जी, क्या उनकी पहली प्राथमिकता ये नहीं होनी चाहिए थी कि वो एक ऐसी जगह से आ रही थी, लंदन से आ रही थी जहां पर कोरोना वायरस के बहुत ज्यादा संक्रमित मरीजों की संख्या है, तो वो पहले खुद आपको क्वारंटीन करती बजाय किस तरह पार्टियां करती, और सिर्फ पार्टियां नहीं, वहां से भी उन्होंने ट्रैवल किया है।
जी एब्सोल्युटली, ये जो आप कह रही हैं मैं बिल्कुल आपके साथ सहमत हूँ कि ज़रूर ज़रूरी था ये उन उनको करना चाहिए था। अभी देखिए कुछ दिन पहले अनूप जी का भी सुना कि वो आए थे और उनको एयरपोर्ट से सीधा ले जाया गया और उनको रखा गया और वो सब ये हमने सुना। और इस तरह मतलब मुझे समझ में नहीं आई कि वो किस तरह निकल गई, किस तरह वो निकल गई और किस तरह उन्होंने उन्होंने इस चीज़ को बिल्कुल ही इसको मतलब समझिए सीरियस नहीं समझा, इसको सीरियसली नहीं, नहीं लिया।
हम्म।
ये बहुत लोगों की जान का इसमें, अपनी जान भी और लोगों की जान भी, मतलब सबके उसमें ये सबके लिए ही खतरनाक है, ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है। इस चीज़ को मतलब किस तरह इन्होंने नेग्लेक्ट कर दिया, मुझे भी बिल्कुल बहुत ही ये दुख हो रहा है सुन करके और समझ नहीं पा रही हूँ कैसे।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने हल्के में ले लिया हो, उन्होंने कहा चुपके से निकल जाते हैं फिर देखेंगे आगे क्या होगा।
वही मैं कह रही हूँ, हल्के में ही लिया ना, मतलब इसको बिल्कुल सीरियसली नहीं लिया। वही मैं इंग्लिश में कह रही हूँ कि सीरियसली नहीं लिया इस चीज़ को कि अरे देखा जाएगा, मतलब ऐसा क्या, मतलब अमूमन लोग ऐसा समझते हैं कि छोड़ परे, इस तरह हो सकता है उन्होंने इस तरह इस तरह की चीज़ हुई हो उस वक्त, कुछ ऐसी सिचुएशन से वो गुजरी हो, ऐसा उन्होंने सोचा हो। बहुत बुरी बात है अगर ऐसा सोचा है। अपने बारे में भी आप नहीं सोच रही हैं।
9 तारीख को वो लौटी हैं, जो जानकारी है।
अगर आपको ये चीज़ है तो आपको
जी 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 9 तारीख को वो लौटी हैं और आज 20 मार्च हो गई है।
जी जी और नौ तारीख को लौटी हैं तो तो वहां तो फॉरेन में तो पहले ही चल रहा था जी, फॉरेन में तो वैसे ही ये पहले से ही बहुत ज्यादा हम लोग सुन रहे थे और हिंदुस्तान में तो बहुत देर बाद इसके जो है सिम्टम्स और ये सब शुरू हुआ है।
हाँ।
तो मतलब अगर उस वक्त वो आई हैं तो उनको ये चीज सतर्कता बरतनी चाहिए थी। ये कैसे उन्होंने किया, I am I am also I fail to understand.
आचार्य प्रमोद कृष्णम ji, Jaspinder भी कह रही हैं कि बहुत बड़ी लापरवाही हुई है और एयरपोर्ट पर कोरोना जांच से बचने का भी उन पर आरोप है। एक बहुत बड़ी लापरवाही जिसमें उन्होंने खुद की तो जान जोखिम में डाली ही, अपने से जुड़ने वाले हर शख्स को संक्रमण का शिकार होने की संभावना के बीच डाल दिया है।
सबकी सबकी
देखिए, ये बहुत बहुत ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि जिसको अगर थोड़े से भी सिम्टम्स आते हैं, आप टेलीविज़न चैनल्स पे आप रोज़ दस दिन से चीख चीख के कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने भी बोला है कि भाई अगर किसी को कोई सिम्टम्स आता है तो उससे घबराए ना, डॉक्टर्स अपने आप को आइसोलेट कर ले और डॉक्टर से सलाह ले। लेकिन कनिका कपूर ने कुछ ज़रूर गलती की है, जो गलती, जिस गलती की सज़ा उन्हें और उनके तमाम मिलने वालों को भोगनी पड़ेगी, ये एक बहुत बड़ी बात है। मैं एक सुधांशु जी से एक अनुरोध करना चाहता हूँ, एक आग्रह करना चाहता हूँ, सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं कि चाहे वो उत्तर प्रदेश की सरकार हो, चाहे वो देश की सरकार हो, जिला लेवल पर जो हॉस्पिटल्स हैं सरकारी, उनके अलावा बहुत से ऐसे हॉस्पिटल नर्सिंग होम्स होते हैं, छोटे-छोटे क्लिनिक्स होते हैं जो बहुत बड़ा काम करते हैं, क्योंकि अगर ये बीमारी और फैलती है तो इसकी जांच का प्रॉब्लम आएगा। तो उन जिला लेवल पर जो नर्सिंग होम है, जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, उनको क्या ये जिम्मेदारी दी जा रही है कि वो जांच कर सकते हैं? नंबर एक। नंबर टू, उनको भी तैयार रहने के लिए कहा जाए कि अगर ये स्प्रेड करता है, फैलता है, तो क्योंकि इतना बल्क में फैलेगा तो उसके लिए उनकी जिम्मेदारी एक तय हो जाए पहले से। ये चीज़ अच्छी स्टेट गवर्नमेंट्स को अगर आप कहते हैं, जैसा मुझे मालूम चला है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स को अभी ये राइट्स नहीं दिया गया है, प्राइवेट हॉस्पिटल्स बहुत बड़ा काम कर सकते हैं इस देश की इस आफत के समय में। तो मैं सुधांशु जी से जानना चाहता हूँ, पूरे आपके चैनल के माध्यम से सारे लोग भी जानेंगे, और यह इस, इस, इस संदर्भ में क्या हो रहा है।
सुधांशु जी, इरादा कमजोर ना पड़े इसके लिए तैयारियां क्या हो सकती हैं?
देखिए, तैयारियों के विषय में स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा समय समय पे बताया गया है। जब यह बात शुरू हुई थी तो उस समय पूरे देश में केवल एक ही लैब थी, पुणे की लैब, जो कि इसकी जांच कर सकती थी। जैसे ही ये आगे बढ़ी तो सबसे पहले पंद्रह लैब्स और आज स्थिति है कि साठ पैंसठ जगहों के ऊपर इसकी पूरी जांच हो सकती है। अब जो जांच करने के लिए किट्स भी अवेलेबल हैं, उसके अनुसार प्रतिदिन दस हजार सैंपल्स की जांच करने की क्षमता है और उसको तेजी के साथ बढ़ाया जा रहा है एडिशनल किट्स के द्वारा भी। और जो आचार्य जी ने कहा कि अभी सिर्फ सरकारी अस्पतालों तक ही है, परंतु जांच के किट की व्यवस्था अन्य जगहों पर भी करने की सुविधा सरकार करने का प्रयास कर रही है। हाँ, जहां तक ये बात है प्राइवेट अस्पतालों को करने और ये उसके लिए, तो यहाँ पे समस्या ये है कि वायरोलॉजी यानी इम्यूनोलॉजी और वायरस के बारे में जानकारी की बहुत कम जगहों पर ही सुविधाएं थीं, तो इतनी जल्दी उनको प्राइवेट सेक्टर में भी पहुंचाना संभव नहीं होगा।
इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने यह आग्रह किया है कि इस सरकार तेजी के साथ उसका प्रसार कर रही है उन सारी जगहों के ऊपर। हम जितनी सावधानी बरतेंगे तो रोग का प्रसार कम होगा, रोग का प्रसार कम होगा और बचाव की सुविधाओं का प्रसार ज्यादा तेजी से होगा, तो हम प्रभावी ढंग से इससे लड़ पाएंगे।
ठीक।
जैसा कि दुनिया में कई देशों ने करने में सफलता हासिल की है, साउथ कोरिया ने, और जैसे कि समाचार आ रहा है अब उसमें कंफर्म नहीं कर सकते कि चीन ने कितना नियंत्रित किया है।
हम्म। दो बातें दो बातें जिस पर मैं अतीकुर रहमान जी से भी कमेंट लूंगी। और आचार्य जी, आप मुझे बताइए कि कपिल सिब्बल कह रहे हैं कि बेहतर होता प्रधानमंत्री ठोस कदमों का उन्होंने जिक्र नहीं किया, जो हमको जानकारी हो जाए कि किस तरह से फैल रहा है। लगातार हर कोशिश की जा रही है कि पूरी इंफॉर्मेशन हो, लेकिन अभी भी कांग्रेस पार्टी के नेताओं को कुछ ना कुछ उसमें राजनीतिक एंगल मिल ही जा रहा है, ऐसा क्यों?
देखिए देखिए प्रीति जी, मैं आपको बताऊं, होली मिलन के कई प्रोग्राम मेरे पहले से ऑलरेडी तय थे, लेकिन जैसे ही प्राइम मिनिस्टर और देश की सरकार ने ये अपील जारी की तो वो सब कार्यक्रम मैंने खुद निरस्त किए। मैं तो प्रधानमंत्री जी का, बीजेपी का विरोधी व्यक्ति माना जाता हूं, लेकिन सवाल ये विरोध का, पक्ष विपक्ष का नहीं है। सवाल है देश को इस समय एक रहना है, और प्राइम मिनिस्टर भी अगर ये अपील जारी कर रहे हैं तो वो अपने इंटरेस्ट में नहीं कर रहे, in the interest of nation कर रहे हैं। तो ये हमारे सब हिंदुस्तानियों का कर्तव्य बनता है।
तो ये बात कांग्रेस पार्टी को क्यों नहीं समझ आती?
दूसरा, मैं एक अपील, आ, मुझे लगता है सबको समझ आती है, पर छोटी मोटी बातें हो जाती हैं, आलोचना हो जाती है, इस पर ज़्यादा जोर ना दिया जाए। मैं आपके चैनल से बड़ी विनम्रता से सबको अपील कर रहा हूं कि इस समय कोई प्रोटेस्ट, जितने भी लोग प्रोटेस्टर हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, चाहे वो दिल्ली में कर रहे हैं, लखनऊ में कर रहे हैं या देश के किसी भी कोने में कर रहे हैं, ये प्रोटेस्ट बाद में भी हो सकता है। ना तो सरकार कहीं भागी जा रही, ना देश कहीं भागा जा रहा, ना हम लोग कहीं भागे जा रहे। पक्ष विपक्ष रहेगा, सियासत होती रहेगी। फिलहाल इन पोस्ट, इन, इन प्रोटेस्ट को आगे बढ़ा देना चाहिए, टाल देना चाहिए।
हाँ जी।
मैं अपील करना चाहता हूं सबसे, इसमें कोई किसी का छोटा नहीं हो जाएगा, कोई बड़ा नहीं हो जाएगा, अपील करना चाहिए।
इस बीच इस बीच एक breaking न्यूज भी मैं आप तक पहुंचा दूं, जो लखनऊ डीएम करेंगे, वो जो पार्टियां हुई थी जिसमें कनिका कपूर शामिल हुई थी, उन सभी पार्टियों के जांच के निर्देश दिए गए हैं। कोरोना से जुड़ी है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आर पार में आप देख रहे हैं। कनिका की सभी पार्टियों की जांच के आदेश दिए गए हैं। जिसने भी वो ऑर्गेनाइज की थी, कनिका कपूर उनमें गई थी, वो किन किन लोगों से मिली थी, प्रमुख गृह सचिव ने यह निर्देश दिया है और लखनऊ डीएम खुद करेंगे इन पार्टियों की जांच। सुधांशु जी, आप कुछ कह रहे थे?
हाँ, मैं कह रहा था कि जो आचार्य जी ने कहा, मैं भी इस समय ये कहना चाहता था कि अब इस समय विषय राजनीतिक विरोध का नहीं है।
हम्म।
तो ये जिस अब अतीकुर रहमान जी इस समय आपके साथ जुड़े हैं नहीं, मुझे ज्ञात नहीं है, परंतु इस समय किसी भी प्रकार के प्रोटेस्ट को निरस्त कर देना चाहिए।
देखिए उसमें क्या था, सही था, वो तो एक अलग बात है, परंतु इस समय हमें यह समझना चाहिए कि जो लोग प्रोटेस्ट पे बैठे हैं उन सबकी जान को खतरा हो सकता है। एक छोटी सी बात अगर हम राजनीतिक भी कहना चाहें, जब दिल्ली के मुख्यमंत्री जी ने यह आह्वान किया है कि भाई 50 से ज्यादा लोग एक जगह पर नहीं इकट्ठा हों या 20 से अधिक ना हों, उल्लेखनीय बात यह है कि वहां से विधायक उन्हीं की पार्टी के हैं। उल्लेखनीय बात यह है कि शाहीन बाग के सभी लोगों ने अमानतुल्लाह खान को जबरदस्त वोटिंग तिहत्तर हजार वोट से जीते हैं। आप सोचिए तिहत्तर हजार वोट से विधानसभा जीतना कितनी बड़ी बात होती है। इसके बावजूद उनकी तरफ से एक आह्वान तक नहीं आ रहा है। वहां तक जाके कम से कम स्थानीय विधायक को कहना चाहिए।
शरद प्रधान जी, प्रधानमंत्री से अपील कराने की बात जरूर कह रहे हैं, लेकिन खुद जो जीत कर आए हैं और इतनी बड़ी महामारी के दौर से हम सब लोग गुजर रहे हैं, उन्होंने कौन सी अपील की?
मुझे देखिए, इससे पहले मुझे एक सवाल पूछना है इनसे, सुधांशु जी से, क्योंकि पहले की जो बात हो रही थी उसके बाद मेरा ये पता नहीं कैसे कट गया था, मेरी लाइन ही कट गई थी, दस दस बारह मिनट तक मैं बाहर रहा हूं, इसलिए मुझे पहले वो सवाल पूछने दीजिए।
पूछिए।
सवाल ये बहुत अहम है और सुधांशु जी इस बात से अप्रिशिएट करें, मैं इनका बड़ा एडमायरर हूं, बड़े अच्छा बोलते हैं, लेकिन ये चीज बताएं कि ये सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर रहे हैं। जो ऑफिशियल्स जिन्होंने एयरपोर्ट के ऑफिशियल्स, हेल्थ ऑफिशियल्स जिनकी ड्यूटी लगी है एयरपोर्ट्स पे, बॉम्बे, दिल्ली, लखनऊ, वो क्या कर रहे थे, कैसे उन्होंने कनिका कपूर को निकलने दिया? कनिका कपूर अगर निकल गई तो या तो रिश्वत देके निकली होंगी तो भी उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, अभी तक हो जानी चाहिए थी, या उन्होंने अपनी ड्यूटी नहीं करी। सबसे पहली प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है।
ठीक,
दुनिया के ये कारनामे किए जा रहे हैं कि ये जांच वो जांच, मैं जानता हूं किस तरह जांचें होती हैं यहां पे, किसको कैसे बचाया जाता है, किसको कैसे फंसाया जाता है, लेकिन ये क्यों नहीं बात आ रही है?
जवाब दीजिए सुधांशु जी, कैसे एयरपोर्ट अथॉरिटी को चकमा देकर या फिर रिश्वत देकर या कैसे निकल आई, बताइए।
ये अभी तक
कार्रवाई करेंगे आप उन लोगों पर? और ये अभी तक आइडेंटिफाई कब तक हो पाएगा?
हाँ, शरद प्रधान जी ने जो बात कही है, हाँ, ये मैं ऑलरेडी ये बात कहने वाला था कि देखिए जो कनिका कपूर ने यह दावा किया है कि वो पूरी प्रक्रिया के द्वारा निकली है। अब यह जांच करने के बाद स्पष्ट होगा कि वो प्रक्रिया पूरी करके निकली या प्रक्रिया से बच के निकली। यदि प्रक्रिया पूरी करके निकली, यानी अगर किसी को टेम्परेचर नापा गया और वो नॉर्मल नजर आया,
नहीं, वो बची नहीं, निकलने कैसे दिया, निकलने
वो कह रहे हैं कि भाई आपने हेल्थ ऑफिसर्स वहां खड़े किए हुए हैं।
हाँ हम उसी पे आ रहे हैं। देखिए, हाँ मैं उसी पे आ रहा हूं। यह जांच का विषय है कि वह प्रक्रिया के द्वारा निकली, प्रक्रिया से बच के निकली।
ये आपके हेल्थ ऑफिशियल्स क्या कर रहे थे? देखिए बच के कोई निकलता है नहीं तो, लेकिन इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी ऑफिशियल की ही होगी नहीं, जैसे भी हो।
परंतु जो भी व्यक्ति इस समय विदेश से आ रहा है, इस बिल्कुल आज जांच में जो लोग वहां पर पाए जाएंगे गलत, उन पर भी निश्चित रूप से कार्रवाई होगी कि एक भी व्यक्ति कैसे बच के निकल सकता है यदि बच के निकल गया तो। परंतु जो भी व्यक्ति विदेश से आ रहा है, एक भी व्यक्ति, उस सबको यह एडवाइजरी है कि वो चौदह दिन तक अपने को क्वारंटाइन में रखें, आइसोलेशन में रखें। तो भाई कोई कम पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, कोई व्यक्ति दूसरा चौथा पास हो, जो कहीं गया हो मजदूरी करने के लिए, लौट के आए एक बार अज्ञानता में समझ सकते हैं, पर इतना पढ़ा लिखा व्यक्ति, इतना समझदार व्यक्ति, मैं कह रहा हूं वो यदि वो निकली, वो कार्रवाई तो सरकारी अधिकारियों पे, मेडिकल हेल्थ ऑफिशियल पे अपनी जगह। अरे भाई आप अपनी जिम्मेदारी तो समझिए, आपको तो पता है कि मैं कैरियर हो सकता हूं या हो सकती हूं, तो वहां भी तो ध्यान रखना चाहिए।
अरे वही तो प्राइमरी,
दोनों बातें हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन आप आप जिस बात पे क्यों अटेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं कि ऑफिशियल्स, नहीं नहीं दोषारोपण की बात नहीं, आप उसको दोष दे रहे हैं एक जो, जो आई, जो भी जो भी है, कनिका कपूर जो भी है, लेकिन आप उनको क्यों डिफेंड कर रहे हैं लोगों को जिन जो जिम्मेदार थे, जिनकी ड्यूटी ये लगाई गई थी कि किसी को ना निकलने दिया जाए।
ये कह के इस समय दोषारोपण की
ये तो आप कह रहे हैं वैसे ही जैसे पुलिस कहती है कि हाँ चोरी हो गई क्या करें।
मान्यवर शरद जी, शरद जी मैं विनम्रता से कह रहा हूं, शरद जी मैं विनम्रता से कह रहा हूं, आपका तर्क वैसा है कि चोर चोरी करने में सफल हो गया, इसलिए चोर की गलती से ज्यादा बड़े मोहल्ले के चौकीदार की गलती है।
हाँ हाँ नहीं नहीं चोर नहीं है, ना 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 ना, आप उसको पहले चोर कैसे बना रहे हैं?
उसकी गलती है पर गलती किसकी बड़ी है? आप तो ये तर्क दे रहे हैं ना, आप यही तो कह रहे हैं ना कि वो बचने में सफल हुई, मतलब चोर की चोरी की सजा कम और चौकीदार की सजा ज्यादा, यही हुआ ना आपका तर्क तो, कि वो बचने में सफल हो गई तो सारी, मैं कह रहा हूं दोनों पे कार्रवाई है, पर जो करके आ रहा है वो तो समझ रहा ना वो कितने जान जोखिम में डाल रहा है, तो दोनों की बराबर का उत्तरदायित्व है भाई, ऐसा नहीं कह सकते कि आप सारी गलती।
नहीं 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 नहीं, ये आप आप ये तर्क क्यों देना चाह रहे हैं भाई सुधांशु? नहीं नहीं, जो चोरी की चौकीदार, चौकीदार चौक नहीं नहीं, अगर अगर वो देखिए मेरी बात सुन लीजिए सुधांशु जी, सुधांशु जी आपको मैं बड़ा रीजनेबल व्यक्ति समझता हूं, आप उन पॉलिटिशियंस में से नहीं है जो आंख बंद करके बोलते हैं, तो कम से कम आज ऐसे मत बोलिए। आपको मालूम है कि आप खुद जानते हैं कि अगर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी है, ड्यूटी, प्राइमरी प्राइमरी
ठीक है, मैं जसपिंदर को इस डिबेट में लाना चाहती हूँ। जसपिंदर, जसपिंदर ठीक
मैं
ड्यूटी उसकी है,
है
मैं
जो नहीं कर रहा है ड्यूटी,
शरद जी, प्राइमरी ड्यूटी
मैं इसको
आप
उसकी है,
कहना,
उसको डिफेंड करेंगे?
लेकिन ये भी इस बात से उस बात को क्वेश्चन नहीं किया जा
मैं यही कहना चाहती हूँ,
नो नो, आप ये अक्यूज कैसे कर रहे हैं?
सकता कि कनिका कपूर को आप बेनिफिट ऑफ डाउट दे दीजिए, ऐसा नहीं होगा, कार्रवाई होगी, दोनों पे होनी चाहिए,
इसमें देखिए
नहीं बेनिफिट, हम तो हम तो कह रहे हैं आप क्यों, आप अक्यूज क्यों कर रहे हैं?
ये बात सही है। जसपिंदर नरूला, जसपिंदर, मैं एक एक बहुत
देखिए
आप उसको
इंपॉर्टेंट बात पूछना चाहती हूँ,
ये इस बात
क्यों विक्टिम?
ये बहुत जरूरी है।
में, इस बात में बिल्कुल
जसपिंदर, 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 मैं आपसे एक सवाल भी
सबसे इंपॉर्टेंट आप एजेंडा लेकर चल रहे हैं,
दे, देखिए मैं मैं भी बिल्कुल सहमत हूँ, मैं भी
पूछना चाहती हूँ। सवाल ये सुनिए, सुनिए, सुनिए जसपिंदर सुनिए, हाँ मेरे, मेरा एक सवाल सुनिए, मेरा एक सवाल सुनिए। सवाल ये है कि आप लोग सेलिब्रिटी हैं, आप लोगों को लोग पहचानते हैं, कनिका कपूर को भी लोग जानते हैं, पहचानते हैं, उनके गानों के फैन हैं।
जी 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 जी
आप लोग जब आते हैं एयरपोर्ट पर और ये पूरा प्रोसेस फॉलो करते हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी के निगरानी में, तो ऐसे कैसे हो सकता है कि वो बचकर निकल गई हो?
जी जी।
आप, मैं आपसे वैसे पूछना चाहती हूँ व्यक्तिगत तौर पर, जब आप ट्रैवल करके
प्रोसेस फॉलो कराया जाता है, प्रोसेस
देखिए
आती हैं तो क्या प्रोसेस रहता है?
फॉलो करता नहीं है कोई।
जब कभी जब कभी जब कभी हमें चेकिंग करते हैं तो मैं हमेशा आ, उनको ये कहती हूँ, वो पहचान लेते हैं, नाम पढ़ते हैं एकदम, अरे मैडम आप बड़े दिन के बाद देखा, ऐसे करके। तो मैं उनको हमेशा कहती हूँ, मैं कहती हूँ प्रॉपरली चेक करना भैया, देखो ये नहीं सोचना कि मैं कौन हूँ, मैं मैं अपनी तरफ से पूरी चेकिंग करवा के उनको जिस तरीके से जो लेडीज जो वहां रहती हैं, जो चेक करने के लिए सिक्योरिटी के लिए होती हैं, वो कहती हैं ठीक है। मैं कई बार वो ऐसे ऐसे करके मतलब इस तरह से मतलब वो आ, आ, उसको मॉनिटर को जिस तरह भी वो हिलाते हैं, तो मैं उनको कहती हूँ नहीं प्रॉपरली चेक करो, देखो लोग निकल जाते हैं, इस तरह प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म
तो ये चीज हम लोग उनको बताते हैं कई बार, कई बार, क्योंकि इसलिए नहीं कि मैं सेलिब्रिटी हूँ तो मैं इस चीज से बिना उसको किए निकल जाऊं।
हम्म
और मैं अपना बैग देती हूँ, लीजिए इसको चेक कीजिए, अगर इसमें कुछ है आपको लगता है प्लीज चेक कीजिए।
हम्म
कई बार वो होता है उस पर आ जाता है, हमारे बैग जब सिक्योरिटी से निकलते हैं तो एक्सरे से, तो उसमें वो लोग कहते हैं मैम जरा चेक कराइए, बिल्कुल आराम से लीजिए।
खोल के देते हैं, उनको चेक करवाते हैं, क्योंकि हमने कुछ ऐसा किया नहीं है।
नहीं तो लेकिन फिर कनिका कैसे बच गई?
और अगर वही मैं वही कह रही हूँ, this is this can be totally totally, दो चीजें हैं जो अभी भाई साहब कह रहे थे, बिल्कुल मैं उनके साथ सहमत हूँ कि कनिका कपूर की पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं आ रही हूँ, मैं आई हूँ बाहर से और मैं ये चीज कैरी कर सकती हूँ।
और ऐसे वक्त में जब देश में इतनी बड़ी महामारी फैली हो।
उनको ये इसको सीरियसली लेना चाहिए था। और जो वहां चेकिंग करने वाले थे उनकी भी गलती है, क्योंकि अगर उन्होंने सही तरह से चेक नहीं किया तो ये उनकी भी गलती है। तो पहली गलती मेरी है कि मैं अपने आप को आके प्रॉपरली चेक नहीं करा रही हूं। अगर मैं हूं तो मैं भी इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी लूंगी अपने ऊपर। इसमें हमें लड़ने की जरूरत नहीं है। This is a very simple thing कि पहले आप अपने आप को देखें, आप दोषी हैं, आपने इतने लोगों की जिंदगी
I can I
हाँ ठीक।
स्टेक पे लगाई है, ठीक है। उसके बाद आप कहें कि वो बंदे ने
डॉक्टर कौशल डॉक्टर
after
जिसने चेक किया, यस, उन्होंने भी नेग्लिजेंस उन्होंने भी की।
कौशल, चूक किस लेवल पर हो सकती है? क्योंकि जो थर्मल चेकिंग की बात की जा रही है, इनिशियली लेवल पर यह भी कहा
जी
I can only laugh at that.
जा रहा है कि वो व्यक्ति कोरोना वायरस का संक्रमित है या नहीं है, इतनी इजीली आइडेंटिफाई नहीं हो सकता।
देखिए, जो अभी तक ये लोग आपस में बहस कर रहे हैं, अगर हम सुनने पे आए प्रॉपरली तो इससे एक एग्जाम्पल मान के सीखने की ज़रूरत है।
Can I
पहली गलती कनिका कपूर की तरफ से हुई है, जो लंदन से आई, उन्होंने अपने आप को आइसोलेट नहीं किया।
जी।
अब बात आती है कि जो चेक करने वाले थे उन्होंने चेकिंग की कि नहीं की। शरद जी कोई थे शायद, वो पूछ रहे थे सवाल। 9 तारीख को, जैसा कि आपने ही बताया कि 9 तारीख को आई है, 9 तारीख तक किसी भी आ, सारे फॉरेन नेशन से आने वालों पे बैन, सारे फॉरेन से आने वालों के ऊपर कोई बैन नहीं था या आइसोलेशन नहीं था, इस वजह से उनको उन्होंने आइसोलेट नहीं किया। लेकिन जो सेंसिटिव देश थे, जो हमारे देश की लिस्ट में, जो हमारे गवर्नमेंट की जो लिस्ट निकली थी, उसमें 9 तारीख को शायद लंदन नहीं था, तो वो निकल सकते हैं। अगर अब इसके बाद मैं आगे जाके बोलना चाहूंगा कि अगर मान लीजिए कोई भी आदमी इस समय विदेश से आ रहा है, जरूरी नहीं है कि वो टेम्परेचर स्कैनिंग में आए, ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए हो सकता है कनिका कपूर जब आई हो और उनकी चेकिंग भी हुई हो, पर टेम्परेचर स्कैनिंग में नहीं आई हुई होंगी, तो उस समय ड्यूटी ये बनती थी कि 14 दिन का आइसोलेशन, जैसे कि अब गवर्नमेंट ने फॉलो किया कि सारे कोई भी आ रहा है उनका फॉरेन से बंद कर दिया है और जो सेंसिटिव सबको 14 दिन का आइसोलेशन की जरूरत है। गलती दोनों लेवल पे हो सकती है। तीसरे लेवल की जो गलती पार्टी की और वहां पे जो लोग कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग में आ रहे हैं, उन सबके लिए एडवाइस, मेडिकल एडवाइस यही है कि वो अपने आप को 15 दिनों के लिए आइसोलेट कर लें। अगर वो चाहते हैं, आज अगर देशभक्ति दिखाना चाहते हैं, अपने को देश में समर्पित दिखाना चाहते हैं, बड़े पॉलिटिकल लीडर्स हैं, सब दिखाना चाहते हैं, तो अपने आप को घरों में बंद कर लें 15 दिनों के लिए। यही उनसे आज उम्मीद की जा सकती है।
कौशल कांत, ये एडवाइस बहुत मददगार साबित हो सकती है और लगातार ये कैंपेन हो भी रहा है।
और नेक्स्ट कोई
ब्रेक का वक्त है, लेकिन जसपिंदर नरूला जी, बहुत सारे फैंस इस वक्त आपको देख रहे हैं और पूरे देश में कोरोना जैसी महामारी से लड़ने के लिए हम लोग लगातार प्रचार कर रहे हैं, जो भी चीजें सामने आ रही हैं उनको शेयर कर रहे हैं, लेकिन इस मौके पर आप अपनी सुरीली आवाज से क्या मैसेज देना चाहती हैं? ब्रेक पर मैं जा रही हूं, मैं चाहती हूं कि आप उस ब्रेक को सुरीले अंदाज में लें।
ये तो अब ब्रेक के बाद ही कुछ सोचूंगी, क्योंकि अभी तक तो बिल्कुल दिमाग जो है इसी तरफ है।
नहीं, मैं चाहती हूं कि ब्रेक जो भी आप चाहते हैं।
आज
चलिए ठीक है, मैं एक ब्रेक ले रही हूं, ब्रेक के बाद आप सोच के रखिएगा। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो जसपिंदर नरूला हमारे साथ हैं, वो अपना सुरीला अंदाज हमको एक बार फिर से दिखाएंगी। आर पार जारी है ब्रेक के बाद भी। आर पार में आज हम चर्चा कर रहे हैं उस महामारी पर जिसको लेकर एक बड़ी स्थिति पैदा हो गई है। तब जब आज ये खबर आई कि कनिका कपूर जो जानी मानी सिंगर हैं, उनकी वजह से अब ये माना जा रहा है कि और लोगों तक बहुत तेजी से फैला है ये संक्रमण, या फिर वो भी कोरोना पॉजिटिव हो सकते हैं, इस बात की आशंका बढ़ गई है। जसपिंदर जी, मैं ब्रेक पर जब गई थी तब मैंने आपसे कहा था कि मौजूदा स्थिति में हालांकि मुश्किल है कि आप सुरीली हों, लेकिन आपके फैंस लगातार मुझे सोशल साइट्स पर ये बोल रहे हैं कि जसपिंदर जी आपके साथ हैं, जरूर एक सुरीला अंदाज उनका नजर आना चाहिए। तो पहले मैं चाहूंगी कि आप उस सुरीले अंदाज से हमारे दर्शकों को एक बार फिर से मुखातिब कराइए और फिर आगे हम चर्चा करेंगे आपसे।
आ, इस वक्त तो मुझे सिर्फ एक प्रार्थना याद आ रही है, क्योंकि ये वक्त ऐसा है कि जिस वक्त में हम सिर्फ प्रार्थना करें ईश्वर से और सबके लिए सबका भला मांगें, क्योंकि हम हमेशा गुरबानी पढ़ते हैं तो कहते हैं सरबत दा भला, तो इस वक्त सिर्फ हमने भला मांगना है सबके लिए। तो उसमें भले वो कनिका कपूर हैं या जिन्होंने किया, जिन्होंने लापरवाही बरती, जिन्होंने जो भी कुछ किया, हम सबके लिए भला मांगते हैं। और यही कहूंगी, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, यूं चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, यूं चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना।
बहुत खूबसूरत अपील आपने जसविंदर जी की।
मैं यही कहना चाहूंगी कि अगर
मैं वापस जी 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 कहिए, क्या कहना चाहती हैं, कहिए।
जी, मैं यही कहना चाहती हूँ कि हमारी हमारी इंडस्ट्री जो है ऐसी नहीं है। बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं हमारी इंडस्ट्री में और हम लोग बहुत कोशिश करते हैं, बहुत यही हमारी कोशिश रहती है कि भला हो, सबका भला कर सकें हम अपने संगीत के माध्यम से या किसी तरह कोई भी दुख का समय आता है तो हमेशा हम लोग सब मिलकर जुट जाते हैं, उसमें पूरी इंडस्ट्री जुट जाती है।
दुख की इस घड़ी में सबको साथ रहना चाहिए।
तो ऐसी अगर कोई गलती हुई है तो उसके लिए बिल्कुल साथ रहना चाहिए।
हम्म जी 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 बिल्कुल।
अगर किसी से गलती हो भी जाए।
अजय जी, दुख की घड़ी में साथ रहना चाहिए, लेकिन शाहीन बाग वाले कह रहे हैं कि पीएम ने हमारे लिए तो कुछ कहा ही नहीं, अभी भी राजनीति चाहिए उनको ऐसे मौके पर।
देखिए, अब इस सब बातों को इग्नोर करना चाहिए। आपका प्लेटफॉर्म है, जैसे अभी जसविंदर जी ने कहा कि हमें शक्ति चाहिए, हमें साहस चाहिए। प्रधानमंत्री ने जो कहा है कि साहस और संयम, आपके प्लेटफॉर्म से सिर्फ एक मैसेज जाना चाहिए, अगले दस दिन तक देशवासी अपने ऊपर कर्फ्यू लगाएं, कम से कम मिले जुलें, घरों में रहें, ताकि इस डिजीज़ को हम सेकेंड से थर्ड स्टेज में नहीं जाने दें। बाकी स्वस्थ रहेंगे, जिंदा रहेंगे तो जीवन भर राजनीति चलेगी। ना मेरी उम्र जा रही है, ना इन लोगों की उम्र जा रही है, इसलिए व्यर्थ की बहस में आज पढ़ने का समय नहीं है। एक मैसेज जाना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग।
आचार्य जी, सोशल डिस्टेंसिंग शाहीन बाग वालों को कैसे समझ आएगी?
देखिए, अपील की जा सकती है और मैं समझता हूँ शाहीन बाग वाले भी लोग हिंदुस्तान से ही ताल्लुक़ रखते हैं, हिंदुस्तानी हैं, इसी मिट्टी से जन्मे हैं, हमारे बीच में पले बड़े हैं, वो भी कोई एलियन नहीं है बाहर के आए, उन्हें भी ये भाषा समझ में आती है और मुझे यकीन है, पूरा यकीन है, विश्वास है कि वो इस अपील पे गौर करेंगे। मैं सुधांशु जी से पुनः ये अनुरोध करूँगा कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पे प्राइवेट सेक्टर को भी इन्वॉल्व करिएगा। ख़तरा बहुत बड़ा है, हम पहले से प्रिपेयर होंगे तभी शायद कुछ चीज़ें हम उसको उसका मुकाबला कर सकते हैं।
सुधांशु जी।
देखिए, जो आचार्य जी ने कहा तो सरकार हर संभव स्तर के ऊपर व्यवस्थाओं को चाक चौबंद करने के लिए सतत प्रयत्नशील है।
जी।
और जैसा मैंने आपको भी बताया था कि चाहे किट्स का मामला हो, लेबोरेटरीज के एक्सटेंशन का मामला हो, जांच करने वाले जांच केंद्रों का, उस सब के बारे में सरकार काम कर रही है। हाँ, जहां तक ये बात थी जो आपने कहा राजनीतिक धरना प्रदर्शन, तो मैं फिर विनम्रता से कहना चाहूँगा, हो सकता है किसी को अच्छा लगे या बुरा, भाईचारे के नाम पे बैठे हुए शाहीन बाग के लोग मेरे ख्याल से चारा बने हुए हैं, तो जिन लोगों ने उन्हें भाईचारे के नाम पे चारा बनाया था उनका प्राथमिक उत्तरदायित्व है कि उन्हें समझाएं।
जी जी। तो इस महामारी से बचने के लिए सिर्फ जुबानी ज्ञान नहीं, बल्कि वो जो ज्ञान हम सब लोग एक दूसरे को दे रहे हैं उसे हम सबको व्यक्तिगत तौर पर अपनाने की जरूरत है। मेरी बस आपसे यही अपील है। आज के शो में बस इतना ही। आप सभी का धन्यवाद जुड़ने के लिए। आगे देखिए अगला शो अर्पिता के साथ।